So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आई आईफोन 12 सीरीज़ के बारे में कि अगर आपको कैमरे में ब्लैक स्क्रीन की प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो इसके दो रीजंस हो सकते हैं। एक हो सकता है सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम, दूसरा हो सकता है हार्डवेयर की प्रॉब्लम। हार्डवेयर की प्रॉब्लम में क्या होगा, हो सकता है कि आ, कैमरे में कुछ हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, तो उस सिचुएशन में तो आपको अपने आईफोन 12 को एप्पल स्टोर भेजना पड़ सकता है, ठीक है। देन सेकेंड रीज़न हो सकता है अगर प्रॉब्लम होगी सॉफ्टवेयर की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने आईफोन की सेटिंग्स में जाइएगा, जनरल पे क्लिक करें, शट डाउन करके आप लोग ट्राई करें, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। अगर ये तरीका काम नहीं करता तो सेकंड आपको जनरल में ही ट्रांसफ़र और रीसेट पे क्लिक करना होगा। देन आपको रीसेट पे क्लिक करना है और सिंपल आपको अपने आईफोन 12 की जो आल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है, ठीक है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। सो सिंपल आपको इन मेथड का यूज़ करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.